Hey guys, welcome to Agriculture IQ. Agriculture IQ में आपका स्वागत है। तो गाइस, Master Course की सीरीज आगे बढ़ाते हुए आज हम आपके लिए लाए हैं अगेन यहाँ पर मेडिसिनल प्लांट्स और उससे रिलेटेड क्वेश्चंस, क्योंकि आपको पता है मेडिसिनल प्लांट्स का जो कोर्स है वो वैसे तो सिलेबस में एक ही दे रखा है कि मेडिसिनल प्लांट, कुछ स्पेसिफिकली नहीं कह रखा है कि कौन से प्लांट, पर हम सारे ही कवर करेंगे धीरे धीरे वीडियो में, और मैं इस वीडियो में आपको सब कुछ क्लियर करते हुए जाऊंगा। तो गाइज़, अगर आप सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म में से जुड़ना चाहते हैं तो टेलीग्राम में जुड़ सकते हैं Agriculture IQ ऑफिशियल, जिसमें कि हर pdf और वीडियो का नोटिफिकेशन आपको वहां मिल जाए। साथ ही साथ यहाँ पर क्वेरी रिलेटेड क्वेश्चन मैं डालते रहता हूँ और कोई भी अगर चीज़ है एग्जाम से रिलेटेड तो वो भी मैं वहाँ पे पोस्ट करते रहता हूँ। तो join the Telegram channel today. तो पहला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पर मेडिसिनल प्लांट से रिलेटेड पूछा है यहाँ पर, what are the major tannin constituent in the chebulic myrobalans. तो मेडिसिनल प्लांट में आपको तीन चीज़ें बाय हार्ट याद होनी चाहिए। एक यहाँ पर बॉटनिकल नेम, एक यहाँ पर फैमिली, और एक होता है यहाँ पर नेटिव, कि यहाँ पर वो किस प्लेस से बिलोंग करता है। ये तीन मोस्ट कॉमन चीज़ें हैं जो आपको पता होनी चाहिए, जो कि एग्ज़ाम में आए दिन यहाँ पर पूछे जाते हैं, बहुत नॉर्मल क्वेश्चन होते हैं। तो ये चीज़ तो आपको पता होनी चाहिए, तब आप उसके अंदर और डीप में जा सकते हैं। अगर आपको ये तीन नहीं पता है तो आपका जाना बेकार है, क्योंकि आपका बेस क्लियर होना चाहिए। यहाँ पर बॉटनिकल नेम, फैमिली और नेटिव प्लेस बहुत कॉमन है, ये आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ पर पूछा है यहाँ पर मेजर टेनिन कंस्टिट्यूएंट कौन से हैं, तो वो है यहाँ पर चिबोलिक एसिड और कोरिलेजिन। और यहाँ पर मैं बता देता हूँ, यहाँ पर जो चिबोलिक मायरोबैलेंस है उसे आप कहते हैं यहाँ पर हरा, हरर, हरर कहते हैं इसे यहाँ पर हिंदी में। और यहाँ पर अगर मैं बॉटनिकल नेम की बात करूँ तो यह है यहाँ पर टर्मिनेलिया चेबुला, यानी कि टर्मिनेलिया चिबोला। और यहाँ पर अगर फैमिली की बात करें तो फैमिली है इसकी कॉम्ब्रिटेसी, कॉम्ब्रिटेसी, ये इसकी फैमिली हो गई। आगे बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन में। आगे पूछा है यहाँ पर what is the ideal soil required for foxglove. तो आइडियल सॉइल पूछिए यहाँ पर फॉक्स ग्लोव के लिए, तो देख लेते हैं यहाँ पर। तो जो आइडियल सॉइल है वो है यहाँ पर well drain sandy loam soil. अगर हम आइडियल सॉइल की बात बोलें तो वो है यहाँ पर well drain sandy loam soil. बहुत नॉर्मल है यहाँ पर, बहुतों की यहाँ पर सॉइल का जो, जो बेस माना जाता है, जो बहुत अच्छी सॉइल मानी जाती है, वो यहाँ पर सैंडी लोम ही बोलते हैं जिसे। तो फॉक्स ग्लोव की अगर हम बात करें तो इसे यहाँ पर सिंपली यहाँ पर बॉटनिकल नेम की अगर हम बात करें तो वो है डिजिटेलिस परप्यूरिया और या फिर डिजिटेलिस लनाटा, डिजिटेलिस परपूरिया या फिर डिजिटैलिस लैनाटा। फैमिली की अगर हम बात करें तो फैमिली है इसकी स्क्रोफुलेरेसी, स्क्रोफोरेसी इसकी फैमिली हो गई। तो गाइस आपको राइटिंग में थोड़ा कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। अब ऐसे आपको दिक्कत लेने की ज़रूरत नहीं है, मैं डेडिकेटेड यहाँ पर सब मेडिसिनल प्लांट की फैमिली और बॉटनिकल नेम मैं आपको टेलीग्राम में दे दूंगा, वहाँ पे आप जाके देख सकते हैं। यहाँ पर एक ओवरव्यू के लिए मैं यहाँ पर जल्दी जल्दी कर रहा हूँ। तो जिसे फॉक्स ग्लो को जिसे डिजिटैलिस बोलते हैं, तो यहाँ पे ये हो गया यहाँ पर fox glove, well drained sandy loam इसकी सॉइल हो गई। आगे बढ़ते हैं, आगे है यहाँ पर what are the important alkaloid in dhatura. तो एल्कलॉइड पहले आपको समझना पड़ेगा, ये ऑर्गेनिक कंपाउंड होते हैं जिसमें कि जो मोस्टली बेसिक नाइट्रोजन यहाँ पर एटम्स होते हैं। तो एल्कलॉइड आप समझ गए। तो यहाँ पे सिंपली पूछा है यहाँ पर कि धतूरा में कौन से यहाँ पर एल्कलॉइड होते हैं, तो देख लेते हैं जल्दी से। तो वो है यहाँ पर स्कोपोलामिन और हायोसाइन। तो ये यहाँ पर एल्कलॉइड इसमें जनरली होते हैं। बॉटनिकल नेम की अगर हम बात करें तो ये है धतूरा स्ट्रेनोमोनियम, धतूरा स्ट्रेमोनिकम, और यहाँ पर फैमिली इसकी सोलेनेसी हो गई, सोलेनेसी। तो ये हो गया यहाँ पर धतूरा। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर, आगे क्वेश्चन है यहाँ पर what are the part used of dhatura in medicinal usage. Simply यहाँ पर पूछा है यहाँ पर कि कौन सा पार्ट्स यहाँ पर धतूरा का यूज होता है। तो जनरली लीफ भी होता है, फ्लावर भी होता है और सीड में। आप धतूरा, ये धतूरा वही है गाइस जो यहाँ पर नारकोटिक में यूज़ होता है, आप समझ गए होंगे धतूरा। तो उसकी लीफ भी, फ्लावर भी और सीड भी यहाँ पर जनरली यूज़ होते हैं। और यहाँ पर अगर नेटिव प्लेस की अगर मैं बात करूँ तो ये है यहाँ पर साउथ अमेरिका, ये भी आपको समझना होगा, साउथ अमेरिका इसकी नेटिव प्लेस हो गई। आगे बढ़ते हैं, आगे है आपका, आगे पूछा है यहाँ पर सुटेबल पीएच पूछा है, पूछा है यहाँ पर कल्टीवेशन ऑफ डाइसोरिया। तो डाइसोरिया का यहाँ पर पीएच पूछा है, तो वो है आपका फाइव से सेवन, ये यहाँ पर डाइसोरिया का प्लांट हो गया। बॉटनिकल नेम की अगर हम बात करें तो वो है डाइसोरिया डेल्टोइडिया और डाइसोरियसी इसकी फैमिली हो गई, जिसे आप हिंदी में वरही कहते हैं, वरही, वरही ये यहाँ पर बहुत ही अच्छा मेडिसिनल क्लाइंबर है, यहाँ पर डाइसोरिया फैमिली से है। बहुत ही अच्छी इसकी anti antihistaminic, anti inflammatory, anabolic और एंटी फर्टिलिटी एजेंट की तरह ये बहुत ज़्यादा काम आता है। तो ये डाइसोरिया यहाँ पर पीएच की यहाँ पर हमने बता दिया फाइव से सेवन।
आगे बढ़ते हैं, आगे है यहाँ पर पूछा है यहाँ पर आइडियल टाइम धतूरा का नॉर्थ इंडिया में, तो आइडियल टाइम है यहाँ पर मई से अगस्त। तो कह सकते हैं ये जो अभी है यहाँ पर बहुत सूटेबल यहाँ पर टाइम है मई से अगस्त, तो ये टाइम है यहाँ पर धतूरा का। आगे है यहाँ पर, आगे पूछा है यहाँ पर important steroid in dhatura for the preparation of cortisone. तो कॉर्टिसोन गाइज मैं आपको बता दूं बहुत ही अच्छा है यहाँ पर, रूमेटिक आर्थराइटिस के लिए होता है और सेक्स हार्मोन को बनाने के लिए भी यहाँ पर यूज़ होता है, जिससे कि कॉन्ट्रासेप्टिव पिल यहाँ पर बनाई जाती है। तो इम्पॉर्टेंट जो एजेंट है यहाँ पर एस्टेरॉयड है जो धतूरा में होता है, जिससे कि आप प्रिपेयर कर सकते हैं कॉर्टिसोन को, वो है आपका डाइसजेनिन, डाइसजेनिन। तो यही आपका आंसर है, ये आपका केमिकल यहाँ पर फॉर्मूला है डाइसजेनिन। तो यही यहाँ पर इंपॉर्टेंट है यहाँ पर कॉर्टिसोन के लिए, जो एक यहाँ पर स्टेरॉयडल सैपोजिनिन है, यहाँ पर इंपॉर्टेंट केमिकल है जिससे कि आप कॉर्टिसोन बनाते हैं। आगे बात करेंगे यहाँ पर सिंपली, तो ऑप्टिमम स्पेसिंग पूछिए यहाँ पर चेबुलिक मार्बलन जिसे हरर कहते हैं, इन नर्सरी, नर्सरी में ऑप्टिमम स्पेसिंग पूछिए, तो ऑप्टिमम स्पेसिंग है इसकी यहाँ पर फिफ्टीन इंटू फिफ्टीन, तो इसकी ऑप्टिमम स्पेसिंग हो गई। गाइज यहाँ पर दो चीज़ें ये आपको ध्यान देना है, एक होता है ऑप्टिमम स्पेसिंग तो वेरी कर सकती है, जैसे इसमें फिफ्टीन से फिफ्टीन है, और एक होता है कि हाई यील्डिंग के लिए कौन सी स्पेसिंग होनी चाहिए, तो उसमें भी आप यही नहीं करेंगे, दोनों अलग चीज़ है। हाई स्पेसिंग यानी कि हाई वैरायटी या फिर हाई क्वालिटी के लिए कौन सी स्पेसिंग हम यूज़ करेंगे वो डिफरेंट होगा। ये जनरल है यहाँ पर ऑप्टिमम स्पेसिंग नर्सरी के लिए ये जनरल है फिफ्टीन इंटू फिफ्टीन, तो ये दोनों अलग अलग चीज़ें हैं, ये दोनों आप मिक्स मत करिएगा, तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। आगे है यहाँ पर, आगे पूछा है यहाँ पर what is the family of foxglove, जो कि हमने बता दिया है यहाँ पर, ये है स्क्रोफुलेरेसी, ये इसका यहाँ पर प्लांट हो गया टिपिकल। आगे है आपका what is the NPK recommended under North India for foxglove, तो यहाँ पर एनपीके की यहाँ पर बात करी है जो कि नॉर्थ इंडिया के लिए रिकमेंडेड है, वो है यहाँ पर हंड्रेड फिफ्टी और ट्वेंटी फाइव के जी पर हेक्टेयर, यहाँ पर रिस्पेक्टिवली है, यानी कि एन पी के हंड्रेड फिफ्टी और ट्वेंटी फाइव के जी पर हेक्टेयर। आगे है आपका, आगे है यहाँ पर फ्लावरिंग ब्लूमिंग पीरियड पूछा है यहाँ पर चेबुलिक मायरोबेलेंस का, तो यहाँ पर जो फ्लावरिंग पीरियड है वो है यहाँ पर अप्रैल से जून, या आप देख सकते हैं यहाँ पर चेबुलिक मायरोबेलेंस के अप्रैल से जून, इसका जो सही आंसर है वो अप्रैल से जून यहाँ पर फ्लावरिंग पीरियड है। आगे है आपका, आगे पूछा है यहाँ पर अर्लीस्ट चाइनीज हर्बल जिसमें कि यहाँ पर दर्शाया है, यहाँ पर उल्लेख हुआ है यूज ऑफ जिनसेंग प्लांट, तो जो जिनसेंग प्लांट है उसका यहाँ पर उल्लेख हुआ है बहुत ही पहले की यहाँ पर चाइनीज़ हर्बल है। तो यहाँ पर सिंपली हमने यहाँ पर चाइनीज़ हर्बल का यहाँ पर सिंपली यहाँ पर नाम देना है कि यहाँ पर क्या है वो, तो वो है यहाँ पर जैन शैन नुंग पेन त्सो चिंग। तो वो चाइनीज़ के बहुत अजीबोगरीब नाम होते हैं, तो वो आपको थोड़ा ध्यान देना है, चैंग नुंग पेन त्साओ शिंग।
तो गाइज यहाँ पर अलग अलग उसमें गूगल में इसको पेन को बैन भी कहा है, तो आप देख लीजिएगा क्योंकि प्रोनाउंस और लिखने में अलग अलग हो सकता है, तो मैं फिर भी करेक्ट करके आपको बता दूंगा टेलीग्राम में। वैसे यही है शैनुंग पेन सो चिंग। तो जिनसेंग की अगर हम बात करें, जिसे आप ग्रीन गोल्ड भी कहते हैं, यहाँ पर हर्बल प्लांट है, यहाँ पर फैमिली इसकी एरेलेसी है और पैनेक्स स्पीसीज यहाँ पर इसका बॉटनिकल नेम है। और जिसे यहाँ पर इसको सिंपली यहाँ पर आप ये भी ध्यान रखिए, ये जो नाम है ये चाइनीज़ से आया है, चाइनीज़ नेम जेनशन, ये भी आ सकता है एग्जाम में कि जो जिनसेंग है वो कहाँ से आया है। पहले तो आया है चाइनीज़ से, अगर यहाँ पर टिपिकली नाम पूछे तो है जेनशन, जिसका मतलब है man shaped root, man shaped root. अब ये क्यों पड़ा, क्योंकि सिंपली यहाँ पर ये प्लांट ऐसा लगता है कि जैसे इसकी आर्म्स हैं, भुजाएं हैं और पैर हैं और एक सिर है यहाँ पर, तो इस तरीके से लगता है कि जैसे मैन है, मैन शेप्ड रूट की तरह ये लगता है। तो ये आपको ध्यान देना है। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर, what is red, red ginseng. तो रेड जिनसेंग सिंपली क्या होता है यहाँ पर कि जब रूट है, कोई भी यहाँ पर जड़ है, उसको जब ड्राई करते हैं आइदर या फिर सूरज में, सूरज के सामने यानी कि बाहर में सूरज की किरणें से ये ड्राई हो जाता है, या फिर सिंपली आप, आप अगर स्टीमिंग करते हैं यहाँ पर, तो स्टीमिंग से यहाँ पर जो कैरेमल कलर है, यहाँ पर ऑरेंज कलर का जब कलर हो जाता है तो उसी को आप क्या कहते हैं, रेड जिनसेंग। ये यहाँ पर पूछा जा सकता है। सिंपली यहाँ पर क्वेश्चन क्या आएगा कि यहाँ पर stem root of ginseng are caramel in colour and are called, तो आपके ऑप्शन आ जाएंगे, तो आपको लिखना है यहाँ पर रेड जिनसेंग, सही मार्क करके आपको चले जाना है। आगे पूछा है यहाँ पर glory lily is a native of, तो जो ग्लोरी लिली है वो नेटिव है किसकी, यहाँ पर सिंपली यहाँ पर प्लेस पूछा है यहाँ पर, तो ट्रॉपिकल एशिया और अफ्रीका। जो ग्लोरी लिली है यहाँ पर, जिसे आप कलिहारी बोलते हैं या फिर लंगुली इन हिंदी, कलिहारी या फिर आप क्या बोलते हैं, लंगुली बोलते हैं जिसे आप हिंदी में। तो ये सिंपली यहाँ पर ग्लोरी लिली है जिसका बॉटनिकल नेम है ग्लोरिसो सुपरबा और यहाँ पर फैमिली है लिलिएसी। तो इसकी जो नेटिव प्लेस है वो है ट्रॉपिकल एशिया और अफ्रीका। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर, जो डॉर्मेंट ट्यूबर्स हैं यहाँ पर ग्लोरी लिली के, वो स्प्राउटिंग कौन से मंथ से स्टार्ट हो जाते हैं स्प्राउटिंग करना, तो वो जो सही आंसर है वो है यहाँ पर मई, मई इसका सही आंसर हो जाएगा। आगे पूछा है यहाँ पर फ्लावरिंग पीरियड पूछा है यहाँ पर जिनसेंग का, तो फ्लावरिंग पीरियड है जिनसेंग का यहाँ पर मई से जून, तो मई से जून इसका सही आंसर हो जाएगा।
फ्लावरिंग पीरियड जब स्टार्ट होता है वो है यहाँ पर मई से जून। आगे यहाँ पर which of the temperature is most suitable for growing ginseng. तो अगेन जिनसेंग का यहाँ पर सवाल है कि टेम्परेचर कौन सा सूटेबल है यहाँ पर ग्रो करने के लिए। तो सिंपली यहाँ पर आप यहाँ पर एक यहाँ पर आइडियल टेम्परेचर मान सकते हैं कि 20 से 30 डिग्री सेल्सियस सभी यहाँ पर फ्लावर्स, क्रॉप्स या वेजिटेबल का यहाँ पर ये आइडियल टेम्परेचर होता है। तो इस बीच है तो आप यहाँ पर मार्क कर सकते हैं, जैसे यहाँ पर भी है नॉट एक्सीडिंग 30 डिग्री, यानी कि 30 डिग्री के नीचे यहाँ पर जो टेम्परेचर होगा वो सही होगा यहाँ पर। तो ये आंसर है 30 डिग्री सेल्सियस के नीचे, यानी कि below 30 degree Celsius is suitable for growing ginseng. आगे है यहाँ पर what are the major insect pest of glory lily. तो जो इंसेक्ट पेस्ट है मेजर यहाँ पर पूछा है यहाँ पर, वैसे इंसेक्ट पेस्ट तो बहुत है पर मेजर का अगर बात करेंगे तो वो है यहाँ पर लिली कैटरपिलर और ग्रीन कैटरपिलर। ये आप देख सकते हैं लिली कैटरपिलर और ये है आपका ग्रीन कैटरपिलर। अगर मैं पार्ट की बात करूं गाइस यहाँ पर ग्लोरी लिली के, तो जनरली जो यूज होते हैं वो है यहाँ पर राइजोम्स, रूट्स और यहाँ पर लीव्स जनरली यूज होते हैं। ये भी मैं याद दिलाना चाहूँगा। आगे अगर ये सवाल भी आ जाए कि साइंटिफिक नेम अगर पूछा जाए लिली कैटरपिलर का जो कि ग्लोरी लिली में होते हैं, तो वो क्या है वो भी आपको पता होना चाहिए। वो है यहाँ पर पॉलीटेला ग्लोरिसा, पॉलीटेला ग्लोरिसा। और अगर ग्रीन कैटरपिलर की अगर मैं बात करूँ तो वो है प्लूसिया, प्लूसिया चेलिटिस। वैसे इतना डीप नहीं आएगा यहाँ पर, पर आपको हर तरीके से यहाँ पर तैयार रहना होगा किसी भी सिचुएशन के लिए। तो गाइज़ ये थे यहाँ पर इंपॉर्टेंट सवाल। तो ये सीरीज़ गाइज चलती रहेगी क्योंकि मेडिसिनल प्लांट मैंने आपको कहा कि बहुत सारे हैं, तो हम इसी सीरीज़ में ऐसे इसको कवर करेंगे। आई होप आपको, आपने कुछ ना कुछ जाना होगा और आपको बहुत अच्छा लगा होगा ये सेशन। तो लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए और सब्सक्राइब भी कर दीजिए चैनल को। Thanks for listening and have a great day.